तो हाई गाईज वेलकम बेक तो माई चैनल दिस खुशी की लाइफ और आप सोच्रिंग के मैं कितनी मैसी मैसी लगागी हूं दो मैसी मैसी लग जीन के बहुत तेस्टी है और तेस्टी होगी और एज्वी बहुत घंटी दो सब्सक्राइब काण गटहसिं अब बंत कधाई में चैनल बनाइश है किकर शपटर बावल होने आप किसा आप ही त्सकंधे यह मैं हमने ऊटनीड णा साब्लो pista पेस्ट लें लिया है अब इसमें थोड़ी एक रहे हैं थोड़ा सा मिर्शी थोड़ा सा नमक अब हम इसमें थोड़ी से ड़ी डालेंगे ताकि आपके पकोडे वो थोड़ा सा टेस्टी बने अब इसमें पानी एड़ कर रहे हैं अब इसके पेस्ट बना लिया है अब हम देख लेंगे हमारा जो हीट हो गया है तो हम इसमें अपने पकोड़े बनाना स्टार्ट करेंगे अब इसमें पेड़ा लेली है लसी आप चाहे तो दही बहसाथ है अब आप लसी लेंगे तो इसकी जो त्राइब ने वहाँ पाफी टेस्टी बनेंगे तो आप जब भी बनाएं तो मुश्की ट्राइ करें कि अप लसी सही बनाएं क्योंकि इसका टेस्ट काफी अच्छा आता तो कडी है बहुत ज्यादा थिक बन जाएगगर अपनी जो भीषिन कानोटी उसे कम रखिए चंद एक पने खुर में थोड़ा साइक चली है के तो इस इस अच्छी में सो प्रबशे करेंगे तो अच्छी से में अच्छी से भी निटी तो आप में ने हाँ पर जालिए और थोड़ा समे मेथि काड़े जाल है कड़ी पत्ते हैं तो मैं यूज नहीं कर रहे हैं तो मैं यूज नहीं कर रही है कि उसे भी कड़ी कर टेस्ट काफी जागा अच्छा आता है यहां मैंने आदगार बसन का टेस्ट डाल दिया है कि अब यहां मैं थोड़ा से हींग कर रही है अब रही है कि आप तैयार बहुँँद डाल देंगे अज़को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम अब गाइस में हम हल्दी आड़ करेंगे थोड़ा सा कलर इंप्रूब हो जाता के लिए घयगी आड़ करेंगे तब एक ते फान में करेंगे को यह एक पर गशेव के आड़ करेंगे बाद में आपकोड़े अड़ लेंगे इसको 2-3 उबाल आने के बाद तो हमने आपकोड़े अड़को थोड़ा सा उबाल आने जीजे अच्छे से ताकि हमारी कड़ी और टेस्टी बने क्यूंकि आप कड़ी एक में जितना भी उबाल लगाएंगे उतनी ज्यादा ही कड़ी टेस्टी बनेंगी तो यहां हमारी कड़ी अब रेडी हो चुकी है खाने के लिए आप अब इसे खा सकते हैं अब इसे चामल के साथ सर्फ कर सकते हैं रोटी के साथ सर्फ कर सकते हैं आपको मेरी रेस्पी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और थोड़ा सा व्यू टाइम भी बढ़ाईए ताकि मेरे जो वीडियोस हैं उन्हें अच्छा रिस्पांस मिले थैंक यू गाइज